बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to Javeria's cook book. आज मैं आपके लिए shahi gajrela की रेसिपी लेकर आई हूँ। भाई हम इसको shahi gajrela क्यों कह रहे हैं, चलिए रेसिपी को स्टार्ट से एंड तक देखते हैं कैसे हमने इसको शाही तरीके से रेडी किया है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। मिल्क ले लिया है मैंने टू लीटर और इसको बॉईल करने के लिए मैंने एक पैन में रख दिया है। फ्लेम को हम हाई रखेंगे। जितनी देर में मिल्क जो है वो बॉईल होता है इतनी देर में हम राइस रेडी कर लेते हैं। क्वार्टर कप मैंने राइस लिए हैं, इनको मैं ग्राइंडर में डाल के थोड़ा सा ग्राइंड कर लूँगी। इनको इतना ग्राइंड करना है कि जैसे firni बनाने के लिए हम चावलों को ग्राइंड करते हैं, बिल्कुल ये देखिए टेक्सचर इस तरह का हो जाए। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के आपने ग्राइंड करना है। वन के जी मैंने गाजरें ली थी, उनको मैंने ग्रेट कर लिया है। अब ये जो मैंने चावल रेडी किए थे वो इस मिल्क को बॉयल आ चुका है, उसमें ऐड कर देंगे। और ये जो गाजरें थी वन के जी वो भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसको पाँच से छः मिनट तक हम हाई फ्लेम पर थोड़ा सा कुक कर लेंगे। चम्मच की मदद से आप इसको साथ-साथ मुसलसल हिलाते जाइएगा। ये देखें पाँच से छः मिनट तकरीबन हमें हो गए हैं इसको कुक करते हुए। अब हम ऐसा करेंगे कि फ्लेम को लो कर देंगे। फ्लेम को लो करने के बाद इसको हम कवर कर देंगे। तकरीबन 20 मिनट के लिए इसको लिड के साथ कवर करेंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और साथ-साथ इसको चेक करते रहेंगे। 10 मिनट के बाद मैंने इसको कवर हटाकर थोड़ा चेक किया है। ये देखें गाजरें हमारी बॉयल हो रही हैं। 20 मिनट का प्रोसीजर हमने इसलिए करना है कि गाजर और जो हमने इसमें चावल डाले हैं वो थोड़ा अच्छी तरह से गल जाए। ये देखिए 20 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और इसका टेक्सचर भी थोड़ा सा थिक होना शुरू हो गया है। अब इसमें मैंने हरी इलायची ली थी 10 से 12, उसके बीज निकाल लिए थे और उनको पीस लिया था, उनका पाउडर बनाकर इसमें मैंने ऐड कर दिया है। शुगर मैंने इसमें ऐड की है 1 कप, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हैं। और इसको साथ-साथ हम हिलाते जाएंगे और फ्लेम को हाई कर देंगे। अब इसमें खोया जाएगा। हाँ जी, ये हमारा शाही स्टाइल का gajrela, इसमें हमने खोया ऐड किया है। जब आप इसमें खोया ऐड कर कर करके बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही सुपर बनता है। अब इसमें मैंने केवड़ा वाटर ऐड किया है 1 टीस्पून। ये मैं आपको बॉटल दिखा रही हूँ कि अगर किसी को समझ ना आए तो वो ये बाय कर सकता है।
ये देखें, हाँ, अब इसमें मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड करूँगी। gajrela हमारा थिक हो चुका है, रेडी हो चुका है और इसको मैं डिश आउट करती हूँ। मेरी रेसिपी आपको पसंद आई तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी ज़बरदस्त सी ऑथेंटिक सी रेसिपी के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़।